Hello friends, welcome back to LGR study. साथियों, आपको जानकारी दे दें कि LGR Study पर मनोविज्ञान कहे तो साइकोलॉजी के ऑब्जेक्टिव सेशन की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर किया जाएगा। यदि आप इस सेशन को पूरा कंप्लीट कर लेते हैं, बोर्ड एग्जाम में 100% क्वालिफाई कर सकते हैं और सभी क्वेश्चन का आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो आप यदि इस सेशन को ज्वाइन कर लिए हैं तो जल्द से जल्द लाइक कर दें, शेयर कर दें और LGR Study को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि LGR Study पर सभी फैकल्टी के सभी सब्जेक्ट का सेशन चल रहा है, तो आप इसे ज्वाइन करना नहीं भूलेंगे और ऐसे मौके को नहीं छोड़ेंगे। साथ ही साथ LGR Study app को आप डाउनलोड करना नहीं भूलेंगे, जिसकी विशेषताओं के बारे में हम आपको आगे बताने वाले हैं। और फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं। यदि आपको सभी क्लास का फ्री PDF चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जो LGR Study के नाम से है, और इंस्टाग्राम पर जाकर के आप हमें फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारा वेबसाइट है W W dot L G R study dot com. यदि आपको स्टडी में कहीं भी प्रॉब्लम होती है तो इसको विजिट करके आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए अब आपको हम ऐप के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे दें कि ये ऐप आपको कैसे बोर्ड एग्जाम के लिए तैयार करेगा और बेहतर बनाएगा। तो सबसे पहले आप किसी भी फैकल्टी का तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आर्ट्स हो, साइंस हो, कॉमर्स हो, सभी फैकल्टी के सभी सब्जेक्ट का VVI objective question का PDF, VVI सब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, quick revision notes, model paper का PDF, class notes. साथ ही साथ आपका सेशन यदि कंप्लीट हो जाता है तो ऑनलाइन टेस्ट लिए जाएंगे, जो LGR Study पर बिल्कुल फ्री में लिए जाएंगे। तो इस ऐप को आप डाउनलोड करना नहीं भूलेंगे, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं। और आप चाहें तो प्ले स्टोर पर सर्च करके LGR Study app को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए बिना देर किए फर्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। मनोविज्ञान में सर्वप्रथम बुद्धि परीक्षण की शुरुआत किसने की? तो सबसे पहले बुद्धि परीक्षण की शुरुआत जो है 1908 में बीने द्वारा किया गया था। इन्होंने परीक्षण करके पर्याप्त संशोधन को प्रकाशित किया, इसलिए इसका परफेक्ट आंसर जो होगा वो बीने यानी कि बी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सर्जनात्मक चिंतन की अवस्था है? तो आपको बताना है कि निम्नलिखित जो ऑप्शन है इनमें से कौन सर्जनात्मक चिंतन की अवस्था है। ए सत्यापन, बी उद्भवन, सी धारण और डी तैयारी। तो आपको बता दें सर्जनात्मक चिंतन की अवस्था सत्यापन है, यानी कि ए इसका परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इससे पहले हम आपको बताते चले कि जिस भी क्वेश्चन का आंसर आप लोग को पता है तो फटाफट से हमारे साथ कमेंट सेक्शन में उसका आंसर करते चले, ताकि हम समझ सके कि आपकी तैयारी कैसी है और कैसी आपकी तैयारी होनी चाहिए। चलिए तीसरे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। जिन व्यक्तियों की बुद्धि लब्धि 80 से 90 के बीच होती है उन्हें कहते हैं क्या? तो आपको बता दें सबसे पहले कि बुद्धि के आकलन को बुद्धि लब्धि कहा जाता है और ये 80 से नवासी के बीच यदि रहता है तो इसे क्या कहा जाता है? प्रतिभाशाली, मूढ़, मद, मंद या फिर सामान्य। तो इसका परफेक्ट आंसर जो होगा वो डी होगा, इसे सामान्य ही कहा जाएगा जिसकी बुद्धि लब्धि 80 से नवासी के बीच रहेगी। चलिए चौथे नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। चौथा नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन युग के व्यक्तित्व प्रकार के अंतर्गत नहीं शामिल है? ए अंतर्मुखी, बी एंडोमार्फी, सी बहिर्मुखी और डी उभयमुखी। आपको बता दें चार नंबर क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर जो होगा वो अंतर्मुखी यानी कि ए इसका परफेक्ट आंसर होगा। पांचवें नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, टाइप सी व्यक्तित्व का प्रतिपादन किसने किया था? आपको बता दें टाइप सी। दसवां नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन असामान्यता के जैविकीय कारक नहीं है? निम्नलिखित ऑप्शन में से कौन असामान्यता के जैविकीय कारक नहीं है? तो इसका परफेक्ट आंसर जो होगा वो शारीरिक संरचना यानी कि ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आईसीडी टेन प्रस्तुत किया गया है। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि आईसीडी टेन क्या है। आईसीडी टेन का मतलब होता है international classification of disease ten revision. तो इसका परफेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ए यानी कि भारतीय मनोचिकित्सा एवं संघ द्वारा। तो ए इसका क्या हुआ, परफेक्ट आंसर होगा। बारहवें नंबर क्वेश्चन की बात करें, द्विध्रुवीय विकास के दो ध्रुव हैं। द्विध्रुवीय विकास दो ध्रुव जो है वो कौन कौन से हैं? उन्माद तथा विषाद जो है द्विध्रुवीय विकास के ध्रुव हैं। तो बी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। तेरहवें नंबर क्वेश्चन की बात करें, तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन मनोविश्लेषण विधि से संबंधित नहीं है? मनोविश्लेषण विधि से संबंधित ऑप्शन कौन सा नहीं है? मुक्त साहचर्य, क्रमिक विसंवेदीकरण, स्वप्न विश्लेषण, स्थानांतरण। तो इसका परफेक्ट आंसर जो होगा वो स्थानांतरण की अवस्था यानी कि डी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। इमोटिव चिकित्सा का प्रतिपादन किया गया था, तो बी इसका परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पतंजलि के प्रसिद्ध योग सूत्र में योग के मार्ग हैं। पतंजलि जो थे वो योग गुरु थे। चौदहवां नंबर क्वेश्चन है, रैशनल इमोटिव चिकित्सा का प्रतिपादन किसने किया? A Freud, D Sheldon, C Carl Rogers और डी अल्बर्ट एलिस। चौदहवें नंबर क्वेश्चन का परफेक्ट आंसर जो होगा वो होगा सेल्डन, यानी कि सेल्डन द्वारा। तो इनके योग सूत्र में कौन से मार्ग, कितने मार्ग हैं, सॉरी इनके योग सूत्र में कितने मार्ग हैं? चार, छः, आठ या फिर नौ। तो आपको बता दें पतंजलि के प्रसिद्ध योग सूत्र में जो मार्गों की संख्या है वो आठ है। कौन कौन से मार्ग है इसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं। सबसे पहला यम, दूसरा नियम, तीसरा आसन, चौथा प्रा-, प्राणायाम, पांचवा प्रत्याहार और छठे की बात करें तो धारणा और सातवां ध्यान। तो तो ये सब अष्टांग योग है, यानी कि आठ इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। सोलहवां नंबर क्वेश्चन है, पूर्वाग्रह एक प्रकार है। पूर्वाग्रह का प्रकार कौन सा है? मनोवृत्ति, मूल प्रवृत्ति, संवेग या फिर प्रेरणा। तो इसका परफेक्ट आंसर हम आपको बताते चलते हैं मनोवृत्ति का, यानी कि इसका परफेक्ट आंसर जो होगा वो मनोवृत्ति होगा। चलिए सत्रहवें नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। मनोवृत्ति निर्माण के सांस्कृतिक कारक की भूमिका पर बल दिया बोंडुरा ने, सुलेमान ने, मिड एवं बेनेडिक्ट ने या फिर यूनेस्को तथा नेशनल ने। तो आपको बता दें कि सुलेमान जो है मनोवृत्ति निर्माण के सांस्कृतिक कारक की भूमिका पर बल दिया था, तो बी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। सत्रहवां नंबर क्वेश्चन का। अठारहवें नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अठारहवां नंबर क्वेश्चन है, मनोवृत्ति परिवर्तन प्रक्रिया में विसंवादिता का संप्रत्यय प्रतिपादन किया गया एब्राहम मोस्ले द्वारा, फ्रिट्ज हैटर द्वारा, लॉइन फ्रेस्टिंगर ने या फिर नॉर्मन। आपको बता दें मनोवृत्ति परिवर्तन प्रक्रिया का संज्ञात्मक विसंवादिता का संप्रत्यय प्रतिपादित जो किया गया था वो वो फ्रिट्ज हाइडर द्वारा किया गया था, तो बी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है, एक सामाजिक समूह की संरचना के लिए कम से कम कितने सदस्यों की आवश्यकता पड़ती है? तो एक सामाजिक समूह की संरचना के लिए कम से कम दो सदस्यों की आवश्यकता पड़ती है। ये इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। चलिए बीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और बीसवां नंबर क्वेश्चन जो है वो है, किसने समूह का वर्गीकरण प्राथमिक समूह तथा द्वितीय समूह के रूप में किया था? समूह का वर्गीकरण दो भागों में जो किया गया था मैकाइवर द्वारा किया गया था, तो ये इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। इक्कीसवें नंबर क्वेश्चन की बात करें, एक संदर्भ समूह के लिए सर्वाधिक वांछित अवस्था है कौन सा? समूह का आकार, समूह का प्रभाव, समूह की सदस्यता या फिर समूह के साथ संबद्धता। तो आपको बता दें कि समूह के साथ संबद्धता जो है एक संदर्भ समूह के लिए सर्वाधिक वांछित अवस्था है। डी इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। बाईसवें नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, सामाजिक समूह के निम्नलिखित किस प्रकार में सर्वाधिक एकता होती है? तो आपको बता दें सामाजिक समूह के अंतः समूह में सर्वाधिक एकता होती है, तो ए इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तेईसवां नंबर क्वेश्चन जो है वो है निम्नलिखित में से कौन मानसिक स्वास्थ्य का आधार है? आपको बता दें कि तर्कपूर्ण चिंतन जो है वो मानसिक स्वास्थ्य का आधार है, तो डी इसका क्या होगा? बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। चौबीसवां नंबर क्वेश्चन है, पर्यावरणीय मनोवैज्ञानिक ने पर्यावरण संरक्षण के किस माध्यम पर सबसे अधिक बल दिया? पूर्व व्यवहार अनुबोधक, पाश्च व्यवहार पुनर्लवन, पर्यावरणीय शिक्षा या फिर डी। तो इसका परफेक्ट आंसर जो होगा वो डी यानी कि उपयुक्त में से सभी होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये क्वेश्चन है, आक्रामकता का कारण कौन नहीं है? आक्रामकता का कारण जो है वो मॉडलिंग नहीं है, कुंठा, व्यवहार परक औषध और बच्चों का पालन पोषण, ये सभी आक्रामकता का कारण है। तो ए इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा, मॉडलिंग। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। वीडियो यदि अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर नहीं किए हैं तो शेयर कर दीजिए ताकि आपके अन्य साथी इसका फ़ायदा उठा सके। साथ ही साथ LGR Study app को आप डाउनलोड कर लेंगे, जिसके बारे में हम अभी आपको बताने वाले हैं कि कितनी अच्छी व्यवस्था इस ऐप में की गई है। साथ ही साथ फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, जहाँ से आपको बिल्कुल फ्री PDF और भी जानकारी मिलती रहेगी। इंस्टाग्राम पर जाकर के आप हमें फॉलो कर सकते हैं और W W dot L G R study dot com जो हमारा वेबसाइट है, इसको विजिट करके आप बहुत सारा हेल्प प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए ऐप के बारे में चर्चा कर लेते हैं। आप किसी भी फैकल्टी का तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आर्ट्स हो, साइंस हो, कॉमर्स हो, आपके सभी फैकल्टी के सभी सब्जेक्ट का VVI objective question का PDF, VVI सब्जेक्टिव क्वेश्चन का PDF, quick revision notes, model paper का PDF, class notes और तैयारी पूरी होने के बाद ऑनलाइन टेस्ट लिए जाएंगे जो LGR Study पर बिल्कुल फ्री लिए जाएंगे। तो इस ऐप को आप डाउनलोड करना नहीं भूलेंगे, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं और चाहे आप तो प्ले स्टोर पर सर्च करके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं।